Hi everyone, welcome to home food station. आज मैं आपको बताऊंगी घर में हम आसानी से नवाबी सेवई कैसे बना सकते हैं। एकदम परफेक्ट रेसिपी दूंगी। ये लेबनीज़ डेजर्ट है और बहुत ही टेस्टी होता है। तो चलिए without any further delay video start कर लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका मिल्क क्रीम रेडी करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप रूम टेम्परेचर का दूध लिया है। आप चाहें तो ठंडा दूध भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। अब यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है one tablespoon vanilla custard powder. आप अपने हिसाब से कोई भी फ्लेवर ऐड कर सकते हैं और अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर नहीं है तो यहाँ पे आप one tablespoon cornflour add कर दें। अब हम यहाँ पे इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे जब तक ये एकदम लम्प फ्री नहीं हो जाता। अगर आपने यहाँ पे कस्टर्ड पाउडर नहीं ऐड किया है तो आप यहाँ पर one teaspoon vanilla essence add कर दें और फिर मिक्स करें। तो देखिए यहाँ पे रेडी हो गया। अब हम इसे साइड कर देते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है। यहाँ पे हमें सेवई को फ्राई करना है तो पैन मैंने एकदम लो हीट पे गर्म किया है। दो टेबलस्पून इसमें मैं ऐड कर रही हूँ देसी घी। सेवई को आप घी में ही फ्राई करें तभी उसका अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पर मैंने 150 ग्राम दी है सेवई। ये रोस्टेड सेवई स्टिल हम इसको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे ताकि थोड़ी सी और क्रंची हो जाए। सेवई को देखिए मैंने एकदम बारीक बारीक कर लिया। आपने भी इसे एकदम बारीक करके ही ऐड करना है। अगर थोड़ी भी बड़ी होगी तो उसका फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा सेवई में। तो अब हम इसे अच्छी तरीके से मीडियम टू लो हीट पे भूनेंगे जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता। अब यहाँ पर देखिए सेवई को मैंने आठ से दस मिनट तक लो हीट पे भुना। इसका कलर देखिए कितना अच्छा आ गया है। तो ये कलर आने तक हमें सेवई को भूनना है। अब यहाँ पे मैंने गैस बंद कर दिया। गैस बंद करने के बाद यहाँ पे मैं तीन टेबलस्पून शक्कर ऐड कर रही हूँ और यहाँ पे मैं तीन टेबलस्पून भर के ऐड कर रही हूँ खोआ। अगर आपके पास खोआ नहीं है तो आप यहाँ पर दो टेबलस्पून भर के ऐड कर सकते हैं मिल्क पाउडर। वैसे तो इसमें मिल्क पाउडर ही जाता है पर इसमें मैंने खोआ ऐड किया है। खोए के साथ इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आप एक बार खोए के साथ इसे ट्राई करना, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो अब हम खोए को इसका अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। याद रहे कि गैस हमारा यहाँ पे बंद है, गैस हमारा ऑन नहीं होनी चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सेवई को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है खोए के साथ। ये देखिए यहाँ पे देखिए हल्के हल्के से आपको खोए के चंक्स दिख रहे होंगे। ये दिखना चाहिए जब हम सेवई को खाएंगे और ये चंक्स हमारे मुंह में जाएंगे तो उसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अभी सेवई रेडी है। अब हम इसे सेट करेंगे। तो इसकी लेयरिंग लगाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने चार ले लिया आइसक्रीम के बोल। आप चाहें तो इसे एक नॉर्मल कंटेनर में भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले हम सेवई की फर्स्ट लेयर लगा रहे हैं। तो देखिए सारे उसमें हम एक थोड़ा थोड़ा करके सेवई डाल देंगे। अब हम इसे अच्छी तरीके से प्रेस करेंगे। यहाँ पे मेरा बोल छोटा है तो मैं यहाँ पे स्पून से प्रेस कर रही हूँ। आप चाहे तो कोई और चीज़ से भी प्रेस कर सकते हैं, पर इतने अच्छे से प्रेस करें कि ये जो सेवई एकदम कॉम्पैक्ट हो जानी चाहिए। अब इस सेवई को हम लोग फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए जब तक हम दूसरा प्रोसेस कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया आधा लीटर दूध। यहाँ पे मैंने कच्चे दूध का यूज़ किया है। आप चाहें तो पका हुआ दूध भी यूज़ कर सकते हैं इस प्रोसेस में। अब इस दूध को मैं हाई हीट पे आराम से तब तक पकाऊंगी जब तक इसमें अच्छा बॉईल नहीं आने लग जाता है।
तो ये देखिए, यहाँ पर अब दूध में बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। तो बस अब हमें इसे इतना ही बॉईल करना है, हमें इसकी खीर नहीं बनानी, इसे थिक नहीं करना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी तीन टेबलस्पून शक्कर भर के। शक्कर आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। आप चाहें तो यहाँ पर दो टेबलस्पून मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, इसका फ्लेवर और एनहांस हो जाएगा। अब हम इसे हल्का मिक्स करेंगे और शक्कर डालने के बाद हम एक बार बॉईल और लेंगे कि शक्कर अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए इसमें। तो ये देखिए, यहाँ पर बॉईल आ गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने कस्टर्ड का घोल बना के रेडी किया हो तो इस तरह से हिलाते हुए ही ऐड करना है। अगर आपने इसे डायरेक्ट ऐड कर दिया तो दूध में इसके लम्स बन जाएँगे तो आपने एक हाथ से इसे मिलाते रहना और एक हाथ से उसे ऐड करना है। तो यहाँ पे मैंने सारा ऐड कर दिया है, फ्लेम मैंने हाई रखी हुई है और हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। अब थोड़ी देर बाद हम इसकी फ्लेम मीडियम टू हाई पे ले जाएँगे और देखिए इसे हल्का से इसमें थिकनेस आने तक इसे पकाएँगे। तो ये देखिए इसमें थिकनेस आनी शुरू हो गई है, ये काफ़ी हद तक थिक हो गया है। तो इतना हमें इसे थिक करना है, ये देखिए। बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना है क्योंकि एक बार जब ये ठंडा होगा तो ये अपने आप ही काफ़ी थिक हो जाता है। तो इतनी हमें इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है, मैंने आपको दिखा दी है। अब मैंने यहाँ पर गैस बंद कर दी है। अब हम इसे हल्का सा ठंडा करेंगे, बहुत गर्म नहीं रखना है, हल्का ठंडा करेंगे। अब यहाँ पर देखिए जो हमने सेवई सेट होने रखी थी उसे मैंने फ्रिज से बाहर निकाल दिया है। अब हमने जो दूध बना के थिक दूध रेडी किया है उसे हम इस सेवई के ऊपर डाल देंगे। याद रहे दूध बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा रूम टेम्परेचर का हो। तो ये देखिए यहाँ पर हमें डालना है, लेकिन इतना ध्यान रखना है कि हमें इसे पूरा ऊपर तक नहीं भरना है क्योंकि इसके ऊपर अभी एक थर्ड लेयर भी आने वाली है। तो अब सब में पोर कर दिया है। अब हम इसे फ्रिज में रखेंगे एक से दो घंटे के लिए, जब तक ये अच्छी तरह से सेट नहीं हो जाता। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे दो घंटे बाद फ्रिज से निकाला, अब ये काफ़ी अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब यहाँ पे जो हमारी बची हुई सेवई है जो हमने खोए के साथ फ्राई की थी, उसकी लेयर इसके ऊपर लगा देंगे हम। बहुत अच्छे से लगा देनी है, हमें पूरा कवर कर देना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारे उस पर अच्छे से लेयरिंग कर दी है। अब मैं यहाँ पे इसकी गार्निशिंग कर रही हूँ बारीक कटे हुए पिस्ते से। आप चाहें तो अपने पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट्स इस पर स्प्रिंकल कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब हम इसे फ्रिज में रखेंगे ओवरनाइट जब तक ये अच्छे से सेट नहीं हो जाता, और सेकेंड डे से सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसके एक दिन पहले से बना लें और सेकेंड डे से सर्व करें। ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत अच्छी है, काफ़ी डिफरेंट फ्लेवर होता है, बहुत टेस्टी होती है। तो अगर आप इसे ट्राई करते हैं तो प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना कि आपका आउटकम कैसा था। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। Bye bye.